बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ Tea Cake लेकर आई हूँ, वो भी घर में रेसिपी आप लोग कैसे बना सकते हैं आसान तरीके से बताऊँगी। और टू फ्लेवर्स की होगी, Vanilla फ्लेवर और चॉकलेट फ्लेवर। बहुत यम बनेगा और बहुत सॉफ्ट बनेगा। टाइम वेस्ट के बगैर रेसिपी की तरफ चलते हैं। चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर, कर दीजिएगा। बेकिंग करने के कुछ टिप्स होते हैं जो मैं आप लोग के साथ आज शेयर करूंगी, तो वीडियो को फुल देखना है। यहाँ पर मैंने येलो वाला पार्ट को अलहदा कर दिया है और वाइट वाले पार्ट को अलहदा कर दिया है। और अंडे आपने रूम टेम्परेचर लेने हैं, मतलब अगर आपके फ्रिज में पड़े हैं तो आपने दो तीन घंटे पहले ही इसे बाहर निकाल कर रख देना है। वाइट वाले पार्ट को पहले अच्छे से बीट कर लेंगे, तकरीबन दस मिनट बीट करना है, आपने टाइम देकर बीट करना है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इतने मिनट बीट हो चुका है। जब इस तरह से फ्लफ़ी होना स्टार्ट हो जाएगी तो आप लोगों ने इसके अंदर ऐड कर देना है येलो वाले पार्ट्स। एक एक करके ऐड कर दें या थोड़े थोड़े करके ऐड कर दें, जैसे आपको इजी लगे। इस तरह से हम कर देंगे। इसको एक एक ऐड करने में तकरीबन आपको पाँच मिनट लग जाएंगे, क्योंकि थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, साथ साथ बीट भी करते रहना है। पाँच मिनट बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे जी ऑयल। ऑयल तकरीबन हाफ़ कप है, ये भी रूम टेम्परेचर चीज़ लेनी है। ठंडी चीज़ आपने केक बेक में कोई यूज़ नहीं करनी, इस बात का आपने ख्याल रखना है। हाफ़ कप यहाँ पे मैंने ऑयल लिया, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। वन एंड फोर कप मैंने यहाँ पे चीनी लिया और मैंने यहाँ पे क्रश वाली चीनी नहीं ली, जो मतलब रैंडमली घर होती है वो वाली ही चीनी ली है। दस मिनट के लिए बीट करेंगे, उसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे मैदा एक कप, जिसे मैंने स्टेन कर लिया है। One tablespoon baking powder add किया है और half teaspoon baking soda add किया। अब आपने इसको बीटर की मदद से मिक्स नहीं करना, आपने इसको चम्मच की मदद से या स्पैचुला की मदद से आराम आराम से मिक्स करना है ताकि जिसका फ्लफी बनना है वो नीचे ना बैठे। अगर स्पैचुला से ना हो रहा तो आप लोग हैंड बीटर यूज़ कर सकते हैं, बट आपने इसे बिल्कुल स्लो स्लो हैंड से हिलाना है। अब मैं थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर दूँगी क्योंकि ये थोड़ा सा थिक हो गया। इसमें हम दूध ऐड करेंगे, तकरीबन हाफ़ कप मैं यहाँ पे दूध ऐड करूँगी। इसको मिक्स करेंगे। बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं इस तरह की चीज़ें खाने के लिए और मेरी भतीजी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी खाने के लिए, इसलिए वो मेरे पास ही बैठी थी, उठ के नहीं जाती, बस जल्दी से बन जाए। बैटर मैंने साइड पर रख दिया, एक बाउल लिया, इसके अंदर मैंने कोको पाउडर लिया है टू टीस्पून। इसके अंदर हम दूध ऐड करेंगे तकरीबन फोर टेबल स्पून और इसको हैंड बीटर की मदद से बीट कर लेंगे। बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में लेकर आना है आपने इसको। मिक्स करेंगे इस तरह से, जब क्रीमी फॉर्म में आ जाएगा, ये देख सकते हैं आप इस तरह से, तो आपने इसके अंदर जो वो बैटर हमने तैयार किया था ना, आधा आपने इसमें ऐड कर देना है। ये वाला बैटर आधा हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। सिंपल केक बनाना का मैं बता रही हूँ, पतीली में आप लोग कैसे बता बनाएंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी और बग़ैर ओवन के कैसे बना रही हैं। आधा आपने बस इसको मेजरमेंट इस हिसाब किताब इतना नहीं, बस आधा निकाल लें जितना आपको इजीली लगे। बस ये भाई चॉकलेट के लिए निकाल लिए, ये है हमारा Vanilla। इसको हाफ हाफ कर लेंगे।
अब जो हमने चॉकलेट वाले में ऐड किया है इसको जी मिक्स कर लेंगे, बीट कर लेंगे ताकि ये कोको पाउडर के साथ मिक्स हो जाए और बिल्कुल चॉकलेट टेक्सचर में हो जाए। चॉकलेट में कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए। और जो दूसरा बैटर था इसमें मैंने दो कतरे वनीला एसेंस के ऐड कर दिया, अगर नहीं है तो आप लोग स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर घर में कोई भी बर्तन स्टील का है जिसमें आप केक बेक करना चाहते हैं, अगर आपके पास मोल्ड नहीं है, मेरे पास मोल्ड था, बस मैं आप लोग की आसानी के लिए कि किसी भी चीज़ में आप इसको कर सकते हैं। पहले मैंने ऑयल लगा लिया अच्छे से पूरी पतीली में, फिर उसके बाद मैंने मैदे को डस्ट कर लिया था। आपने हाथों से नहीं पिलाना है इसको, इस तरह इस तरह करके करेंगे तो ये हो जाएगा। सबसे पहले ये वनीला एसेंस का एक पौवा ऐड करेंगे हम, फिर ऐड करेंगे थोड़ा सा चॉकलेट वाला। ये खुद ब खुद चॉकलेट वाला है जो नीचे चला जाएगा और जो वनीला वाला है वो ऊपर आ जाएगा। बस आप लोगों ने देख ही जाना है कि ये कैसे होना है। जब आप एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जो कोको पाउडर वाला वो थोड़ा सा हैवी होगा, वो नीचे चला जाएगा और जो वाइट वाला वनीला वाला है वो ऊपर आ जाएगा और ऊपर से थोड़ा सा मिक्स होगा। दोनों को इस तरह से हम लोग डाल लेंगे, तैयार कर लेंगे। जितना आपका बैटर रेडी हुआ था आप लोग कर सकते हैं। और ऊपर से मैं थोड़ा सा ये जो ऊपर थोड़ा सा है ना, मैं इसको आ, किसी भी चम्मच के साथ या फिर इतना अंदर तक नहीं जाना, सिर्फ ऊपर ऊपर तक। यहाँ पर जी मैंने कुकर ले लिया है, इसके अंदर मैंने स्टैंड रख दिया। स्टैंड नहीं है तो आप लोग कोई भी डिश के नीचे उल्टी कर दें और इसके ऊपर डिश के रख दें। इसको हम लोग कवर कर देंगे। इसका जो कुकर की जो रबड़ है वो मैंने निकाल दी है, मैंने सीटीज़ रख दी हैं इसकी और तकरीबन इसको 45 मिनट्स के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे। बीच में आपने इसको बिल्कुल भी नहीं हिलाना। बिल्कुल 45 मिनट्स के बाद आपने इसे कवर आउट करना है। फिर आपने एक टूथपिक की मदद से आपने इसे चेक करना है। अगर आपकी टूथपिक क्लियर होगी तो आपका केक 100% कुक हो चुका है। अगर इसमें थोड़ा सा होगा तो आपने अगेन पाँच दस मिनट लगा देना, कोई परेशानी की बात नहीं, आप पाँच दस मिनट दोबारा कुकर को बंद कर दें, वो हो जाएगा। जिस प्लेट में आपने इसे सर्व करना है आप उस प्लेट में कर दें। यहाँ पे मैं गरम गरम ही कर रही हूँ, आप थोड़ा सा ठंडा होने का वेट कीजिएगा। इंशाअल्लाह अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आकर बताएंगे कि हमारा केक भी इतना ही सॉफ्ट बना था। ये देख सकते हैं चॉकलेट वाला नीचे है, वनीला वाला ऊपर है। ये दोनों मैं आपको मैं दिखा देती हूँ। इस ये सच में इतना सॉफ्ट बना था, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस केक को और अपनी शाम की चाय को बहुत ही खूबसूरत बना लीजिएगा। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।